एमसीक्यू नंबर वन में पढ़ के बोल देता हूँ, at what angle between force and displacement more work is done. तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के दरमियान कौन सा एंगल हो जिसमें ज्यादा Work डन होगा। सेकंड हमारे पास at what angle between force and displacement the work done on the body is just 50% of maximum work, यानी कि इस क्वेश्चन में आपने बताना है कि 50% Work हुआ है। और यहाँ पे है कि work done by magnetic force on a moving charge in a magnetic field is positive, negative, zero या नन ऑफ these. Minal ने पहले का ए का, दूसरे का बी, तीसरे का सी, सीक्वेंस के साथ ही बताया है ए बी सी। अब ज़ाहिर है सबके आंसर मुझे याद नहीं रहना है, तो इसलिए अपने अपने आंसर आप खुद ही याद रखिएगा, ताकि फिर जब मैं सही आंसर बताऊं तो फिर आपको वो याद रहे। अपने अपने आंसर आपने याद रखनी है, क्योंकि आप सब, सबके आंसर मुझे याद नहीं रहेंगे किसने क्या आंसर दिया है।
सर अपना नंबर भी शेयर कर दें एक दफ़ा ग्रुप में।
नंबर में है ना, ये लिखा हुआ है, ये व्हाट्सअप नंबर है मेरा। ठीक है, अब मैं आपको आंसर देता हूँ।
देखिए हर एमसीक्यू में जो है ना एक कंसेप्ट छुपा होता है, ठीक है। तो इसलिए एमसीक्यू जब आप एक्सप्लेनेशन के साथ आप एमसीक्यू को पढ़ती हैं तो आपके कंसेप्ट क्लियर होती हैं। अब पहला क्वेश्चन है कि at, at what angle between force and displacement work is done, more work is done. तो आप जानते हैं कि Work का फार्मूला क्या होता है, W is equal to F dot D या F cos F D cos theta. तो ये एक मतलब कंसेप्चुअल एमसीक्यू है। इस तरह के एमसीक्यू अब ज-, जिनको कंसेप्ट आता है तो उनके लिए बड़ा इजी होगा, अब जिनको कंसेप्ट का नहीं पता तो उनके लिए मुश्किल होगा। तो इस तरह के एमसीक्यू पेपर में आती हैं। तो आप देखिए कॉस की जो value, maximum value of cos आपने कहाँ पे देगा, ज़ाहिर है जब जीरो पे कॉस जो वो अपनी मैक्सिमम एंगल अपनी वैल्यू देता है। ये इंटरव्यू में भी आपसे पूछा जा सकता है कि कॉस की मैक्सिमम वैल्यू के किस एंगल पे होती है और साइन की मैक्सिमम वैल्यू किस एंगल पे होती है। और दूसरा क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है साइन की मैक्सिमम वैल्यू क्या है। चलिए आपसे मैं पूछ लेता हूँ, साइन और कॉस की मैक्सिमम वैल्यू क्या है?
कॉस की जीरो और साइन की नाइन्टी।
साइन की 90।
नहीं, साइन की मैक्सिमम एंगल ही पूछ रहा, मैं वैल्यू पूछ रहा हूँ।
जीरो या वन?
ये वन, वन, वन ही है दोनों की।
दोनों के वन से ज्यादा नहीं हो सकती।
वन ही सर, दोनों के लिए।
ठीक हो गया। तो देखिए जो है ना, अब कॉस जीरो के बाद इसकी जो वैल्यू है वो डिक्रीज होना शुरू हो जाती है, ठीक है। जीरो पे इसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है और साइन के केस में नाइन्टी पे मैक्सिमम वैल्यू होती है। जब आप एंगल बढ़ा देती हैं तो उसकी वैल्यू फिर माइनस में चली जाती है। तो अब हमने देखना है कि कौन सा एंगल इन ती-, चा-, चारों में छोटा है। तो ट्वेंटी डिग्री से ये एंगल क्या है, ये कम है। फोर्टी पे एंगल बढ़ रहा है तो कॉस के केस में वैल्यू क्या हो जाएगी, मजीद कम होगी। सिक्सटी पे एंगल मजीद बढ़ गया तो एंगल वैल्यू और कम होगी। तो एटी पे एंगल और बढ़ गया तो वैल्यू क्या होगी, और कम होगी। तो यानी कि सबसे जो स्मॉलेस्ट एंगल इन चारों में से वो है ट्वेंटी पे। तो जितना एंगल जीरो के पास होगा उतनी मैक्सिमम वैल्यू होगी, और जितना एंगल जीरो से दूर होगा उतनी मिनिमम वैल्यू होगी इन केस ऑफ कॉस। अगर साइन की एग्जांपल है तो साइन की एग्जांपल में जितनी वैल्यू नाइन्टी के पास होगी वो उतनी मैक्सिमम वैल्यू देगा, और जितनी वैल्यू नाइन्टी से दूर होगी तो वो मिनिमम वैल्यू देगा। Second MCQ, at what angle between force and displacement the work done on the body is just fifty percent. अब आपने बताना है कि फिफ्टी परसेंट जो है वो मैक्सिमम Work कहाँ पे वो होता है। तो अब द कॉज सारी जो वैल्यू है थीटा पे डिपेंड कर रही है, तो थीटा की जो वैल्यू वो कॉस सिक्सटी पे वो कितनी वैल्यू देता है, वन बाय टू वैल्यू देता है। Cos sixty is equal to one by two, और वन बाय टू हमारा क्या होता है, फिफ्टी परसेंट ही होता है ना, मतलब हाफ होता है। तो यानी कि सिक्सटी डिग्री पे जो होता है वो हमारा Work डन क्या होता है, वो हमारा फिफ्टी परसेंट Work डन होता है।
तो फिर इसका आंसर होगा कॉस 60 डिग्री। तीसरा एमसीक्यू है हमारे पास work done by magnetic force on a moving charge in a magnetic field, वो हमारे पास इसका आंसर क्या होता है? जीरो, क्योंकि कॉज मैग्नेटिक फोर्स जब मूविंग चार्ज पे फोर्स लगा तो वो उसके दरमियान एंगल 90 डिग्री होता है और कॉस 90 हमारे पास क्या होता है? जीरो होता है। अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जो मैं नोट्स बनाए हैं तो इसमें एमसीक्यू भी हैं और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हैं, तो यानी कि आपका पूरा जो है ना कंसेप्ट आपका वो क्लियर हो जाएगा, आपका जो टाइम है वो बच जाएगा। वो जी एफ एस सी के चैप्टर पढ़ो तो क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है, तो जब टाइम हमारे पास नहीं होता तो हमें शॉर्टकट्स की तरफ आना पड़ता है। अब कौन से शॉर्टकट्स की तरफ आना पड़ता है? जो वेल एक्सप्लेन्ड शॉर्टकट्स हों उन्हीं की तरफ हमें वापस आना पड़ता है। जब हमारे पास टाइम होता है, जो आपको प्रिपरेशन का मेथड बताया बताया जाता है जी ये बुक पढ़ लो, ये बुक पढ़ लो, एच आर के के बुक पढ़ लो। देखिए अब टाइम नहीं है बुक्स पढ़ने का, वो टाइम पहले था जब आपके पास टेस्ट की डेट अनाउंस नहीं, तब आप कोई भी बुक उठा के पढ़ सकते थे। अभी तो अगर आप बुक पढ़ेंगे तो एक बुक पढ़ने में आपका बहुत सारा टाइम लग जाना है, फिर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने उसके नोट करने हैं, तो वो ज़ाहिर है जब आप बुक बुक पढ़ रहे होते तो पॉइंट्स मिस भी हो सकती हैं। तो इसलिए मैंने आपकी आसानी के लिए जो मेरे ग्रुप में ऐड है सेशन मेरा ले रहे हैं, तो मैंने उनका टाइम बचाने के लिए मैं खुद जो है वो नोट्स बना के उनको शेयर करता ताकि क्योंकि उन्होंने मुझे पे किया हुआ है उनका टाइम ना बचे, वो डायरेक्ट क्या करे, वो सिर्फ उनको याद कर लें। तो अगर आप ये सारे एमसीक्यू ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप याद कर लें, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ इंशाअल्लाह ताला पीपीएससी में Work के लिहाज से आपके जो भी एमसीक्यू होंगे वो क्लियर होंगे, क्योंकि सारे जो एमसीक्यूज होती हैं वो यहीं से आती हैं, इन्हीं पॉइंट्स में से बन के आती हैं। अब work done by centripetal force is always zero. क्यों जीरो होता है? क्योंकि ये भी एंगल कितना बनाती है? 90 डिग्री का, because force is always जी।
Excuse me sir, excuse me sir, sir PDF clear नहीं है, थोड़ा सा इसको कीजिए।
बाकियों को भी पीडीएफ के लिए नजर नहीं आ रही, बाकी भी बता रहे क्या उनको भी पीडीएफ के लिए नजर नहीं आ रही? आपका इंटरनेट का मसला बाकियों को क्लियर नजर आ रही है, क्योंकि जब आपके इंटरनेट का इशू होता है ना तो स्क्रीन ब्लर हो जाती है, तो आपके इंटरनेट का इशू बाकी को क्लियर है। तो जो force, because force is always perpendicular to velocity और डिस्प्लेसमेंट, इसलिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो कोई Work नहीं परफॉर्म करेगी। ये भी पीपीएससी का क्वेश्चन है। अब देखिए मैंने पॉइंट लिखा है ना, तो पीपीएससी क्या करेगा, वो इन्हीं में से क्या जिनका वो स्क्रीन वो क्लियर नहीं है उनके इंटरनेट का इशू है, ठीक है। तो ये परेशानी होना आपको जो रिकॉर्डिंग हो रही है ना हमारी कि नहीं हो रही?
हो रही है। तो जिनका वो वो मतलब कोई इशू आया तो वो बाद में रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा। तो अब देखिए पीपीएससी में क्या करेगा, तो यहीं से वो एमसीक्यू आपको बना के दे देगा, चार ऑप्शन दे देगा, तो यानी कि पॉइंट में से वो एमसीक्यू बनते हैं। चौथा एमसीक्यू हमारे पास है और चौथा कंसेप्ट लेकर आ रहा है। If a car is moving with uniform velocity then work done on the car by engine. आप देखें तीन चीजें आपने बतानी है कि कार हमारी क्या कर रही है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से जा रही है, तो Work डन आपने बताना है, किस किस का Work डन बताना है, इंजन का, फिर आपने Work डन बताना है फ्रिक्शन का,
सर थर्ड एमसीक्यू से क्लियर कीजिए,
जी
थर्ड एमसीक्यू क्लियर कीजिए कि मैं ना कट ऑफ होगी थर्ड एमसीक्यू।
उसमें एंगल 90 डिग्री होता है तो उसका भी आंसर जीरो है, क्योंकि जो मैग्नेटिक फोर्स,
नहीं थर्ड,
ये थर्ड एमसीक्यू है ना,
यस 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 यस।
हाँ तो यहाँ इसका भी आंसर जीरो है क्योंकि मैग्नेटिक फोर्स परपेंडिकुलर फोर्स होती है, तो इसलिए एंगल 90 डिग्री होगा, तो वो हमारे पास इसका कॉस 90 जीरो होगा, तो Work डन नहीं होगा। अब इस पे आए चौथी एमसीक्यू पे कि कार क्या कर रही है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से जा रही है। पूरे क्वेश्चन को आपने ध्यान से पढ़ना है, टेक्निकल क्वेश्चन है। तो आपने क्या बताना, Work डन बताना है इंजन का, फ्रिक्शन का और नेट फोर्स का, तीनों का आपने Work डन बताना है। और साथ में लिखा हुआ रिस्पेक्टिवली, तो मतलब जो पहला है वो इंजन का होगा, जो दूसरा है वो फ्रिक्शन का होगा, जो नेट फोर्स का वो तीसरे नंबर पर आएगा। अब इसका जो ए एम सी क्यू है उसमें पॉजिटिव क्या होगा, इंजन का, नेगेटिव फ्रिक्शन का और नेट फोर्स का पॉजिटिव। इस तरह दूसरे में भी पॉजिटिव इंजन का, नेगेटिव फ्रिक्शन का और नेट फोर्स का ने, वो नेगेटिव। तो आप सारे टाइप करके बताएं। चौथे एमसीक्यू का आंसर चैट बॉक्स में सारे टाइप करके बताएं। हमजा अख्तर ने आंसर दिया सी, बाकी भी बताएं। नूर ने बोला पॉजिटिव नेगेटिव जीरो, पॉजिटिव ने मतलब नूर का भी सी है, सिदरा का भी सी, ठीक हो गया। अब इसकी एक्सप्लेनेशन ये है कि जो इंजन है, आप देखें इंजन का काम क्या होता है, गाड़ी को चलाना। तो कार है, जो कार है वो हमारी क्या कर रही है, चल रही है, तो ज़ाहिर फिर इंजन भी क्या करेगा, इसी डायरेक्शन में वो क्या कर रहा है, Work लगा रहा है। तो दोनों में कार के, कार भी इसी डायरेक्शन में जा रही है और इंजन का काम होता है कार को चलाना। तो एंगल हमारे पास क्या होगा, एंगल हमारे पास जीरो होगा, मतलब Work डन क्या होगा, पॉजिटिव होगा।
अब जो फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन का काम होता है अपोज करना। तो अब कार इस डायरेक्शन में जा रही है तो फ्रिक्शन क्या कर रही है, इसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएगी। तो एंगल हमारा कितना हो गया 180। तो 180 क्या होता है, कॉस 180 माइनस वन होता है। तो हमारा Work डन क्या हो गया, नेगेटिव। और जो नेट फोर्स है वो जीरो Work परफॉर्म कर रही है। क्यों? क्योंकि कार जो है वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रही है। तो जब कार यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करती है तो उस पर जो फोर्स, वो उसका जो रिजल्टेंट फोर्स होती है वो जीरो होती है। तो जब रिजल्टेंट फोर्स ही नहीं होगी तो क्योंकि फिर हमारे पास जो फार्मूला F is equal to F D, तो क्योंकि इस पर फोर्स एक्ट ही नहीं कर रही, क्योंकि जो रिजल्टेंट फोर्स क्या है वो जीरो है, इसी वजह से वो क्या कर रही है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से वो जा रही है। तो यहाँ पे हमारी फोर्स जीरो हो जाएगी, तो मतलब हमारा जो Work डन वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर है सी। अब देखें कि काफी मजे का क्वेश्चन था कि बच्चे यहाँ पर देख के वो कंफ्यूज हो जाएंगे कि इंजन फ्रिक्शन वगैरह का। जिनके कंसेप्ट क्लियर हैं वो कहेंगे बड़ा पेपर, अब जी पेपर बड़ा आसान आया है, बड़ा अच्छा पेपर था। और जिनके कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे वो कहेंगे पेपर बड़ा मुश्किल PPSC ने बना दिया है, वो फिर बात दुआएं देंगे PPSC को। तो होता यही है कि जिनको कंसेप्ट जिनके क्लियर होती हैं वो कहते हैं PPSC ने आसान पेपर दिया है, और जिनके कंसेप्ट क्लियर नहीं होते वो फिर PPSC को गाली निकालती हैं, वो कहते हैं कि इससे बेहतर था हमसे वो पेपर ही ना लेते, नौकरी उन्होंने देनी होती कोई नहीं, इतना मुश्किल टेस्ट बना देती हैं। तो वो फिर सौ मतलब बातें करती हैं। तो मेन बात PPSC में कंसेप्ट की होती है। ये भी आप देखिए, ये भी एमसीक्यू है। Area under the force displacement graph is equal to work done. तो सिंपल याद रखने का तरीका ये है कि फोर्स है और दूसरी चीज हमसे क्या पूछी जा रही है, डिस्प्लेसमेंट। तो ये इन दोनों का एरिया जो होगा वो किसके इक्वल होता है, वो Work के इक्वल होता है। अभी हमने ना 10 पेजेस है इंशाल्लाह हमने ख़त्म करनी है, तो अब थोड़ा सा स्पीड आप मैं इंक्रीज कर रहा हूँ। In most cases force is not constant. अब देखिए यहाँ पर एक और क्वेश्चन आ गया कि ये जो फार्मूला है F is equal to W is equal to F D, इसकी लिमिटेशंस क्या हैं। अब आपने मुझे लिमिटेशंस बतानी है कि W is equal to F D की लिमिटेशंस क्या हैं, जल्दी जल्दी से आपने भी अब स्पीड मारनी ताकि हमारा एक ही लेक्चर में सारा कंप्लीट हो जाए। F is equal W is equal to F D की लिमिटेशंस क्या हैं, ये भी पूछा जाता है। सिदरा ने बोला है फोर्स कांस्टेंट होनी चाहिए, ठीक है। तो जब ये जो फार्मूला है ये हमारे के लिए तभी एप्लीकेबल है जब हमारे पास फोर्स कांस्टेंट हो। अब जो कि देखिए फोर्स हमारे पास क्या होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है। तो फोर्स हमारे पास वेक्टर क्वांटिटी है, तो वेक्टर क्वांटिटी में दो चीजें होती हैं।
तो एक हमारे पास होती है मैग्नीट्यूड, एक हमारे पास होता है यूनिट। तो कांस्टेंट फोर्स का मतलब है उसका मैग्नीट्यूड भी सेम होनी चाहिए और उसका जो है उसकी डायरेक्शन भी वो भी क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। अगर मैग्नीट्यूड चेंज हो गई तो फोर्स कांस्टेंट नहीं रहेगी, अगर डायरेक्शन चेंज हो गई तो फोर्स कांस्टेंट नहीं रहेगी। तो ये दोनों चीजें अगर कांस्टेंट रहेंगी तो इसीलिए फिर तब ये फोर्स क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। तो यहाँ पर एक किसी ने आंसर दिया है कि डी शुड बी लीनियर। तो डी शुड बी लीनियर का मतलब क्या है, फोर्स कांस्टेंट है। तो जब फोर्स कांस्टेंट रहेगी तो हमारा डिस्प्लेसमेंट भी क्या रहेगा, लीनियर रहेगा। वो कहते हैं कि अगर मोस्ट केसेस में क्या होता है, फोर्स कांस्टेंट नहीं होती तो फिर हमें क्या करना पड़ता है, हमें उसको डिवाइड करना पड़ता है टू कैलकुलेट। तब जब फोर्स वेरिएबल हो तब हम क्या करते हैं, to calculate work done by variable force, ये इंटरव्यू में पूछा जा सकता है। We divide the path into smaller intervals so that in each interval force approximate remains constant. तो हर इंटरवल में जब फोर्स कांस्टेंट रहेगी तो हर इंटरवल का आपने Work डन कैलकुलेट करना है, फिर आपने इसका इंटू, अगर आप देखें यहाँ से लेकर ये पाथ है ना, यहाँ से लेकर ये और यहाँ तक, तो यहाँ पर जो फोर्स है वो कांस्टेंट नहीं रही, फोर्स वेरिएबल हो गई। तो आपने क्या करना है, इसको छोटे छोटे इंटरवल्स में डिवाइड करना है और वो इंटरवल क्या होना चाहिए, सभी इंटरवल्स का जो साइज है वो सेम होना चाहिए ताकि हम एक इंटरवल में Work डन कैलकुलेट कर सकें। तो फिर एक कैलकुलेट करके उस पर इंटीग्रेशन अप्लाई कर दें तो यहाँ पर फिर हमें बाकी सब का जो Work डन वो फिर कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही इंटरवल का हमें Work डन कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो इसलिए ये आपने एफ एस सी बुक में भी है कि ये जो इंटरवल्स आपने बनाने हैं तो ये कांस्टेंट होने चाहिए ताकि आपको ये एन नंबर ऑफ इंटरवल्स होंगे, ताकि फिर एक इंटरवल का आप Work डन कैलकुलेट करेंगे और फिर आप इसको इंटीग्रेट कर देंगे और पूरे, पूरे पाथ का हमारे पास आ जाएगा। अगर आपने ये इंटरवल बनाया है तो इसका, इसके दरमियान जो फोर्स है वो कांस्टेंट है। एक और इंटरवल है वो ये है, इस इंटरवल के दरमियान भी फोर्स कांस्टेंट है और इस इंटरवल के दरमियान भी फोर्स कांस्टेंट है। लेकिन फिर जब आप इस तरह डिवाइड करेंगे, इंटरवल इस तरह बनाएंगे, तो इसका आपको अलग से Work डन कैलकुलेट करना पड़ेगा और इसका अलग से करना पड़ेगा, तो ये फिर बड़ा आपके लिए मुश्किल हो जाती है। तो इसलिए आपका बेस्ट वे यही है कि आप छोटे छोटे इंटरवल्स बनाएं और सबकी लेंथ क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। अब पांचवें एमसीक्यू का आंसर दे मुझे। A person holding a 10 kg bag covers a displacement 5 meter in horizontal direction. Statement को ध्यान से पढ़ना है। How much work is done by gravity? अब हमने ग्रेविटी के बारे में आपने बताना है, जल्दी से बताएं।
इन चारों ऑप्शन में बताना है। फिर यहाँ पर जीरो लिखे नहीं हुआ, fifty, five hundred, minus five hundred या नन ऑफ दीज, इन चारों में से नन ऑफ दीज। सज्जाद ने कहा नन ऑफ दीज, सिद्रा ने कहा नन ऑफ दीज, ठीक है। देखिए क्योंकि जो ग्रेविटेशनल फोर्स वो क्या करती है, वो डाउनवर्ड हमेशा होती है, और जो बैग है वो क्या कर रहा है, वो हॉरिजॉन्टल लेके आगे जा रहा है, तो दोनों के दरमियान एंगल क्या होगा, 90 डिग्री होगा, तो यानी कि Work डन हमारा क्या होगा, जीरो होगा। लेकिन यहाँ पे जीरो का ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पर नन ऑफ दीज होगा। और आपको मैं ये भी बता दूं, पीपीएससी में ऐसे भी आपको एमसीक्यू मिलेंगे जहां पर आंसर नन ऑफ दीज होता है। तो ये उन्होंने पैटर्न मजीद मुश्किल बनाने के लिए उन्होंने नन ऑफ दीज का ऑप्शन ऐड किया। पहले क्या होता था कि वो नन ऑफ दीज का ऑप्शन होता था तो उसका पढ़ने वाला ये समझता था कि ये वाला आंसर तो हो नहीं सकता, वो फिर तीनों आंसर में से अपना आंसर ढूंढता था। लेकिन अब चूंकि नन ऑफ दीज वाला वो आंसर होता है, इस वजह से अब आपने बड़े ध्यान से उस आंसर को समझना क्वेश्चन को। जहाँ पे नन ऑफ दीज आ जाता है वो वो क्वेश्चन मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास work done by gravity is independent of path followed. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता। Work done by gravity is zero in a close path. तो यही हमारी डेफिनेशन है कंजर्वेटिव फोर्स की। The force for which work done is in a close path is zero. दो डेफिनेशन है कंजर्वेटिव फोर्स की, एक ये डेफिनेशन है और एक ये डेफिनेशन है। तो आपने ये कंजर्वेटिव फोर्सेस को जुबानी याद करना है। ग्रेविटेशन फोर्स हमारी कंजर्वेटिव फोर्स होती है, इलेक्ट्रिक फोर्स होती है और इलास्टिक फोर्स ये हमारी कंजर्वेटिव होती हैं। तो इसको आपने जुबानी याद रखना, ये एमसीक्यू में आती हैं। नॉन कंजर्वेटिव में क्या है कि Work डन बाय द वो अब जीरो नहीं होगा। तो ये आपने ये जो फोर्सेस हैं, frictional force, viscous force, force, ये सारी आपने क्या करनी, जुबानी याद करनी है। ये पेपर में पूछी जाती हैं। और यह क्या होगा, एक और आपको बात बता दूं, जो Work डन बाय ग्रेविटी होता है वो इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ होता है, ठीक है। लेकिन जब थर्मोडायनामिक्स में आती हैं तब जो Work डन होता है वो पाथ पे डिपेंड करता है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स के जब आप में आते हैं तब Work डन जो होता है वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन थर्मोडायनामिक्स में Work डन पाथ पे डिपेंड करता है। अब देखिए पावर के बारे में आ जाते हैं। पावर के ये फार्मूले आपने याद रखनी है। पावर के तीन फार्मूले यहाँ पे बने हैं, work done divided by time, work done M G H divided by time, और तीसरा फार्मूला है फोर्स इनटू वी। तो ये भी आपसे एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि the dot product of force and velocity is equal to power. तो ये स्टेटमेंट के फॉर्म में भी आपसे पूछ सकता है। तो ये आपने तीनों फार्मूले आपने पावर के याद रखने हैं। तो देखिए प्रेपरेशन का, अगर आप खुद से प्रेपरेशन कर रहे हैं तो उसका बेस्ट मेथड यही है कि जो भी आप पढ़ रहे हैं, अगर फॉर एग्जाम्पल आप पावर पढ़ रहे हैं तो पावर की जितने भी फार्मूलाज हैं वो आप इकट्ठे लिख लें। जब आपके पास पावर फार्मूले इकट्ठे लिखे होंगे तो आपको उनको याद रखने की आसानी होती है। अगर आपने पावर फार्मूला एक यहाँ पे लिखा है, एक दूसरे पेज पे लिखा है, तीसरे पेज पे लिखा है, फिर आपको वो फार्मूले याद नहीं रहेंगे। अगर आप सारे फार्मूले आपके एक जगह पर होंगे फिर आप वो याद रहेंगे। तो जो स्टूडेंट खुद से मैं प्रेपरेशन कर रहे हैं ये उनके लिए है। तो यूनिट्स भी आपने याद रखने हैं Work और एनर्जी के हमारे पास watt second, watt hour, kilo watt hour, mega watt hour and etcetera. ये बड़ी इंपॉर्टेंट को एमसीक्यू है। Power is measured in horse power, और हॉर्स पावर किसके इक्वल होता है? 746 वाट के। और ये आपको फेमस एमसीक्यू है। वन वाट आवर किसके इक्वल होता है? 3.6 किलो जूल। वन किलो वाट आवर किसके इक्वल होता है? 3.6 मेगा जूल। और वन मेगा वाट आवर किसके इक्वल होता है? 3.6 गीगा जूल। तो ये प्रीफिक्सेस जो भी पेपर में आती हैं, गीगा किसके इक्वल होता है? टेन रेस पावर नाइन के। तो ये चीजें भी आपने याद रखनी है। प्रीफिक्स आपको जुबानी याद होने चाहिए। जो आपके एफ एस सी के टेबल है ना, अठारह तक जाते हैं, टेन रेस पावर अठारह तक, इससे आगे भी होता है, लेकिन आप अठारह तक आप उनको जुबानी याद रखो, उनके नाम भी याद रखो और उनकी पावर भी याद रखो। ये भी या तीन आपको दे देगा, गीगा, एक और एमसीक्यू फॉर एग्जांपल, मेगा और जी माइक्रो कर लें। वो आपसे पूछ सकता है कि जी डिक्रीजिंग ऑर्डर में कौन से इन वो आपको चार ऑप्शन दे देगा, आपको बोलेगा कौन से में सही डिक्रीजिंग ऑर्डर लगा हुआ है। तो फिर आपने वो सारा बताना होता है कि देखना होता है। अगर आपको पावर जुबानी याद होंगी फिर आप देख सकती हैं कि ये सबसे बड़ी है, ये उससे छोटी है, ये उससे छोटी है। तो इस तरह फिर आपने वो सही एमसीक्यू पे आप टिक कर सकती हैं। तो ये पावर्स भी आपको जुबानी याद होनी चाहिए। यहाँ पे याद रखने का तरीका क्या है, देखें वाट आवर आपने नंबर वन से स्टार्ट किया है तो यहाँ पर क्या है किलो जूल, टेन की पावर थ्री इंक्रीज है।
नजर आ गया। इरिटेट ना किया करो।
और जब किलो यहाँ पर आता है तो यहाँ पर मेगा हो जाता है, यहाँ पर टेन की पावर थ्री क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये आपने ये ट्रिक है याद रखने की। अगर वो मेगा के यहाँ पर वो गीगा पूछ ले तो यहाँ पर टेन की पावर थ्री इंक्रीज हो जाएगा, तो यहाँ पर टेन के आगे यहाँ पर टेन की पावर सिक्स है यहाँ पर, तो यहाँ पर टेन की पावर नाइन है। अगर यहाँ पर टेन की पावर नाइन आ जाए तो यहाँ पर टेन की पावर ट्वेल्व होगी।
तो अब I think twelve की पावर टेन की पावर ट्वेल्व को क्या कहती हैं बताएं, किसी को पता है? टेन की पावर प्लस ट्वेल्व को क्या कहती हैं? क्योंकि टेन की पावर नाइन को तो गीगा कहती हैं, और टेन की पावर प्लस ट्वेल्व को फिफ्टीन और सिक्सटीन को क्या कहते हैं? माइनस ट्वेल्व को आई थिंक माइनस फिफ्टीन को फर्मी कहते हैं, टेरा कहते हैं। सज्जाद ने कहा टेन की पावर ट्वेल्व को हम कहते हैं टेरा, और माइनस ट्वेल्व को क्या कहते हैं?
बीटा।
क्या कहते हैं? टाइप करके बता देना। माइनस ट्वेल्व को क्या कहती है? प्लस पीटा क्या होता है? अच्छा पीटा, टेन एस पावर माइनस ट्वेल्व को पीटा कहती हैं, ये नहीं पीको कहते हैं, आई थिंक पीको होता है। Ten S power minus twelve pico होता है, और टेन एस पावर प्लस ट्वेल्व हमारे पास क्या होता है? प्लस ट्वेल्व हमारे पास होता है टेरा, और माइनस ट्वेल्व होता है हमारे पास पीको। तो ये आपको जुबानी याद होने चाहिए। ठीक हो गया। किलो वाट आवर इज द कमर, ये भी एमसीक्यू में आ सकता है कि किलो वाट आवर कौन सा यूनिट है? कमर्शियल यूनिट है। ठीक है, ये भी एमसीक्यू में आया है। काइनेटिक एनर्जी हम ये भी आ सकता है कि मैकेनिकल एनर्जी की कितनी टाइप्स है, दो टाइप्स होती है, kinetic energy and potential energy, ये मैकेनिकल एनर्जीज होती हैं। Work and energy have same units, ये भी पेपर में आया हुआ है। अब काइनेटिक एनर्जी के दो फार्मूले हैं, हाफ एम वी स्क्वायर और kinetic energy P square divided by two M. मजे की बात यह है कि यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी मैस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गई है और इस फार्मूले में मैस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गई है। तो आपने जो क्वेश्चन आपको पेपर में दिया जाता है तो आपने डाटा के हिसाब से बताना है काइनेटिक एनर्जी। अगर वो बोलेगा कि मोमेंटम कांस्टेंट है तो दो मैसेज आपको दिए हैं, एक भारी मैस है और एक हल्का मैस है, तो काइनेटिक एनर्जी ज्यादा किसकी होगी? तो जब मोमेंटम कांस्टेंट होगा तो जो भारी होगा उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? कम होगी, और हल्के की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? ज्यादा होगी। और वो आपसे फिर बोले कि दो मैसेज है सेम वेलोसिटी से जा रही हैं, तो एक भारी मैस और एक हल्का मैस है, काइनेटिक एनर्जी किसकी ज्यादा होगी? तो यहाँ पर फिर आपने क्या करना है, आपने कहना है भारी मैस की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है। तो अगर वो बोले वेलोसिटी कांस्टेंट है तो फिर आपने भारी मैस की तरफ जाना है। अगर वो बोले मोमेंटम कांस्टेंट है तो फिर ज्यादा काइनेटिक एनर्जी किसकी होगी? हल्के मैस के। तो यानी कि कहने का मकसद ये है ये कि जब आपके सामने क्वेश्चन आता है तो आपने डाटा को बड़े ध्यान से पढ़ना होता है। इश्यू ये होता है कि जब हम पेपर में बैठे होते हैं, नाइन्टी मिनट्स होती हैं, तो हमारे पास हमारा दिमाग घूम जाता है, प्रेशर में हम होते हैं, पसीने छूट रही होती हैं, पेपर की टेंशन होती है, सो नेगेटिव थॉट्स आ रही होती हैं कि अगर हमने पेपर न पास ना किया हमें जॉब नहीं मिलेगी, तो एक वो लेवल होता है कि लेक्चरर की जॉब, अगर हम जॉब होगी तो हमारी क्या ठाट बाट होंगे, तो वो सारी चीज़ें हमारे दिमाग में चल रही होती हैं। तो फिर हम क्या करते हैं, क्वेश्चन हमको ध्यान से पढ़ते नहीं हैं, वो ध्यान से जब पढ़ते नहीं है तो फिर हम गलतियां कर जाती हैं। और PPSC में गलती करने का मतलब है खुदकुशी, कि आपने 0.25 मार्क्स से आप हाथ धो बैठती हैं, जो आपका सही आंसर होता है उसमें से 0.25 आपके कट हो जाती हैं। और आपने ऐसा भी देखा होगा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ 0.25 मार्क्स की वजह से जिनकी फाइनल सिलेक्शन नहीं होती जॉब के लिए, इतनी इंपॉर्टेंस होती है 0.25 मार्क्स की। तो इसलिए आपने बड़े ध्यान से आपने जाना है। बहुत सारे जब आपका 0.25 मार्क्स से आपकी सिलेक्शन रह जाती है फिर आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाती हैं। तो उससे बचने के ये तरीका है कि आपने बहुत ध्यान से आपने क्वेश्चन को पढ़ना है। Potential energy is always negative due to force of attraction. Force of attraction की वजह से पॉजिटिव, जो पोटेंशियल एनर्जी वो हमेशा क्या होती है, नेगेटिव होती है, और फोर्स ऑफ रिपल्शन की वजह से ये हमेशा क्या होती है, ये हमेशा पॉजिटिव होती है। अब आ जाते हैं gravitation potential energy surface of earth पे हमारे पास क्या होती है, एम जी एच। अगर हम सरफेस ऑफ अर्थ को रेफरेंस पॉइंट लें, अगर हमारा रेफरेंस पॉइंट हो जाए इन्फिनिटी, तब हमारा पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला क्या बन जाएगा, minus G M divided by R. अब देख लें यहाँ पर माइनस का साइन लगा हुआ है, यानी कि यहाँ पर अभी मैंने ऊपर बताया है कि पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव होती है अट्रैक्टिव फोर्स के लिए, तो क्योंकि gravitation potential energy attractive force है इसलिए हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी क्या आई है, नेगेटिव आई है। इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला होता है half K X square. Electric potential energy का फार्मूला होता है K Q one Q two divided by R, दो चार्जेस के दरमियान। अगर कैपेसिटर हो तो फिर हमारे पास फार्मूला बन जाता है half C V square. Inductor हो तो फिर हमारे पास फार्मूला बन जाता है हाफ एल आई स्क्वायर। अब देखिए ये सारी चीजें आपने जब लिखी होती हैं, इकट्ठी लिखी होती है, तब आपको चीजें याद रखने में आसानी होती है। एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी ये हमेशा नेगेटिव होती है, ये डिस्टेंस आर पे ये इसकी वैल्यू है from the centre of earth, मतलब है ये हमारे पास अर्थ है और ये इसका क्या सेंटर है, तो सेंटर ऑफ अर्थ से लेकर सरफेस ऑफ अर्थ तक अगर आपने पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करनी तो फिर आप इस फार्मूले की तरफ जाएंगे, और जब आप सरफेस पे पहुंच जाएंगे तब फार्मूला हमारा क्या हो जाएगा, तब तब फार्मूला हमारा ये बन जाएगा कि यानी सरफेस सेंटर से लेकर सरफेस ऑफ अर्थ तक ये फार्मूला होगा। सरफेस ऑफ अर्थ पे जब आप पहुंच जाएंगे फिर आप पोटेंशियल एनर्जी यहाँ से कैलकुलेट करेंगे, और फिर आप जब सरफेस ऑफ अर्थ से आप ऊपर जाते हैं, हाइट पे जाते हैं, तब हमारा फार्मूला ये बन जाता है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं by increasing the height absolute potential energy increases. आप देखें एच हमारा क्या है, डिनोमिनेटर में है, लेकिन जब हम यहाँ पर क्या हो रहा है, डिनोमिनेटर को इंक्रीज कर रहे हैं तो पोटेंशियल एनर्जी भी इंक्रीज हो रही है। हालांकि क्या होता है, डिनोमिनेटर के इंक्रीज होने से जो होता है यहाँ पर वो डिक्रीज होता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव साइन है तो इसलिए जब नेगेटिव साइन होता है तो बात उल्ट हो जाती है। नीचे वाला अगर इंक्रीज हो तो ये इंक्रीज होगा, ऊपर वाला इंक्रीज हो तो ये डिक्रीज होगा। अगर ये वाला इंक्रीज हो तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, डिक्रीज होगी। अगर नीचे वाला इंक्रीज हो तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगी। तो अब देखिए जब पोटेंशियल एनर्जी आप छः मिनट रह गए तो हमारे पास दो पेजेस हैं, तो जब हाइट जब जाते हैं तो पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाती है, इंक्रीज होती चली जाती है। और जब हम और potential energy centre of earth पे हमारी क्या होती है, जीरो होती है। यहाँ पर जल्दी जल्दी से आपने क्वेश्चन बताना है, क्या सेंटर पे ग्रेविटी जीरो होती है या नहीं होती, जल्दी से बताएं, पांच मिनट है हमारे पास। सेंटर ऑफ अर्थ पे हमारे पास ग्रेविटी जीरो होती है या नहीं होती? सज्जाद ने बोला सेंटर ऑफ अर्थ पे ग्रेविटी जीरो होती है।
यूनिफॉर्म कह सकते हैं सर?
जी मुजम्मल ने बोला मैक्सिमम होती है। दो आंसर आगे दोनों ऑपोजिट हैं, एक कह रहा है जीरो, सिदरा भी कह रही है जीरो, और मुजम्मल हुसैन कह रहा है मैक्सिमम होती है सेंटर ऑफ अर्थ पे। मेरे वर्डिंग को जरा ध्यान से सुने, मैं पूछ रहा हूँ ग्रेविटी सेंटर ऑफ अर्थ पे मैक्सिमम होती है या जीरो होती है? इंजमाम कह रहा है यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म कैसे होगी, वो तो डिस्टेंस पे डिपेंड करती है, वो तो फिर डिक्रीज होती चली जाएगी। तो मैं खुद ही बता देता हूँ, चार मिनट रह गए हैं। सेंटर ऑफ अर्थ पे जो ग्रेविटी है वो जीरो नहीं होती, नेट जो ग्रेविटेशन फोर्स वो जीरो होती है, क्योंकि सारी जो सेंटर है वो तो है ही, वो ग्रेविटेशन फोर्स वो तो सेंटर से निकल रही है। तो अब देखिए ये जो अर्थ।
अब वॉइस आ रही है? मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ कि सेंटर ऑफ अर्थ पे हमारी ग्रेविटी जीरो नहीं होती, बल्कि ग्रेविटी मैक्सिमम होती है, क्योंकि यहीं से जो ग्रेविटी ने निकलना होता है। लेकिन जो रिजल्टेंट फोर्स है वो हमारे पास जीरो होती है, क्योंकि हमारी अर्थ स्फेरिकल होती है। तो जब हम सेंटर पे होती है तो यहाँ पर चारों तरफ हमारे ऊपर फोर्सेस लग रही होती हैं, तो वो सारे फोर्स एक दूसरे को क्या कर रही है, इफेक्ट को कैंसिल आउट कर रही होती हैं। तो लिहाजा ग्रेविटेशनल फोर्स हमारी सेंटर ऑफ अर्थ पे जीरो होती है, लेकिन हमारी जो ग्रेविटी है वो जीरो नहीं होती, वो मैक्सिमम होती है। इसको याद रखने का तरीका यह है कि ग्रेविटी सेंटर ही से तो निकलती है, तो अगर ग्रेविटी सेंटर पे जीरो हो जाए तो फिर ग्रेविटी का ओरिजिन कहाँ गया, तो इसलिए ग्रेविटेशन फोर्स हमारी जीरो होती है। Body falling under gravity force, ये बड़ी इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं कि जब बॉडी फॉल करती है तो ये हमारे पास वेलोसिटी का कैलकुलेट करने का यह फार्मूला होता है two G H square root. और अगर आपने ये यहाँ से बॉडी को आपने गिराया है और ये जमीन हमारे पास है, तो यहाँ पर किसी पॉइंट पर यहाँ पर आप पूछते हैं कि हाइट कितनी है, वो हमारे पास हाइट क्या होती है एच टू। तो कोई सी भी हाइट के ऊपर हमारे पास फार्मूला क्या होता है, वो हमारे पास फार्मूला ये बन जाता है। क्या रिपीट कर दूं इंजमाम, जल्दी से बताएं। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, ग्रेविटी सेंटर ऑफ अर्थ पे जीरो नहीं होती, क्योंकि अगर ग्रेविटी सेंटर ऑफ अर्थ पे जीरो हो जाए तो फिर वो, वो ग्रेविटी का ओरिजिन ही खत्म हो गया, क्योंकि ग्रेविटी सारी जमीन से निकल रही है, वो सेंटर ऑफ अर्थ से निकल रही है। सेंटर ऑफ अर्थ पे ग्रेविटेशन फोर्स जीरो होती है, नेट फोर्स जीरो होती है, क्योंकि जब हम सेंटर पे खड़े होते हैं तो चारों तरफ से हमारे ऊपर फोर्सेस लग रही होंगी, तो जब उनको ऐड करेंगे तब वो हमारे पास जीरो होगा। तो क्योंकि फोर्स जीरो है इसलिए हमें वहां पर वेट लेस फील होगा, लेकिन वहां पर ग्रेविटी मैक्सिमम होगी, लेकिन जो फोर्स है वो हमारे पास जीरो होगी। तो मैं कह रहा हूँ दूसरा बात मैंने बोली कि जब बॉडी ग्रेविटी के अंदर जरिए से फॉल कर रही है तब हमारे पास वेलोसिटी कैलकुलेट करने का यह फार्मूला होता है, और अगर किसी हाइट पर आपने वो वेलोसिटी फाइंड आउट करनी है तब हमारे पास ये फार्मूला बन जाता है। और अगर आपने इनिशियल वेलोसिटी हमारी जीरो, अगर आपने रेस्ट।